बॉर्णिंग स्टूदेंट्स बच्चे अचापत 14.1 एक टॉपिक रंदा है 14 जेप्टर दा मीन डिस्कस करांगे मीन दे सब तो पहला पाव फॉर्मुले डिस्कस करांगे मीन दे तिन फॉर्मुले हैं पहला ड्रेक्ट मेथड ड्रेक्ट मेथड़ को हुँँदा एक बार एक बार आपके इनू डिनोोड करते हैं मीन नूर्मुलुल हुँदा? summation f i x i upon summation f i summation f i into x i means जिनने अपनों frequency देती हैं हार एक frequency नों x i देनाल multiply करके उननों सारे तोटल किननर वाइट कर देना summation of f i frequency दे टोटल देनाल यह आपने को direct method यह direct method हो दो ही apply कर सकते जुदों आपने को class interval बहुत छोटी होए जिए class interval बहुत छोटी होए जिए जिरो टू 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 फोर बहुत छोटी x i value अपने को बहुत छोटी आवे ओधू ही apply method apply करना दूसरा method अजी उमट मीन मैथड एदे वेच क्योंदा है एक्स बार फाउमला की आएगा मीन की देख कुला जाएगा एप्लस समेशन एफ आइड याए अपन समेशन एफ आए एथे क्याव एड़ यह एग या अजीओंड मीन जेड़ा मीन आपने को लो आप लेट किता हुआ आप आपने को लो एक A दी वैल्यू लेट करांगे उन्हों आप अपने वलो मान के चलांगे कोई भी अज्यूमड मीन ते उस तो बाद D I D वैल्यू की आएगी नवी चीज आएगी D I K E में आएगा X I minus A आप आप D I D वैल्यू के में लिखांगे X I minus करके यह हमेशा हैं बाकियों में फिर F I इतनी जिते लास्ट अप्च आप एक साइनों मल्टिप्लाइगे ते आप अपके इनों मल्टिप्लाइ करांगे F I D I frequencies नू D I is दे नाल मल्टिप्लाइ करके टोटल दे नाल सेम F I D I दे समे अपके इनों मल्टिप्लाइगे तोटल दे नाल द्वाइट कर दांगे थर्ड में step division method in the formula on the X bar equals to A plus summation F I D I dash upon summation F I multiply by I where A equals to same assumed mean only here I go D अपने को same हों ही रहेगा X I minus A D I dash की आजएगा D I divided by I इते फिर I V अपने को लेट किता जाओगा